फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे chana chaat masala. जी हाँ दोस्तों, बहुत ही यमी टेस्टी बनाएंगे और ख़ास बात यह है कि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और इसको एकदम से स्पाइसी तरीके से बनाएंगे तो आपका ना मन ललचाएगा इसको खाने के लिए। तो चलिए देरी ना करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. तो चलिए गाइस, काले चने की चाट हम बनाने की करते हैं तैयारी। सो दोस्तों, काली चने की चाट बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक कटोरी चना भिगो लिया था ओवरनाइट के लिए। तो आप देख सकते हैं चना हमारा बहुत ही अच्छे से फूल चुका है। तो चलिए आप गाइस क्या करेंगे, इसका सारा पानी निकाल देंगे। सो गाइस ये देखिए चने में से पानी निकाल दिया है और इसको दो बार मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हम क्या करेंगे, एक प्रेशर cooker ले लेंगे। तो यहाँ मैंने प्रेशर cooker ले लिया है और सारे चने इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए, तो गाइज़ ये देखिए हमने चने इसमें डाल दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक आलू मैंने छील के रखा था बड़े साइज़ का और ये डाल दिया हमने। अब यहाँ पे डाल देंगे नमक आधी चम्मच और एक पिंच करके डाल देंगे सोडा, जिससे हमारा चना बहुत अच्छे गल जाएगा। और एक चम्मच डाल देंगे हम कुकिंग ऑयल। यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं दो कटोरी पानी डाल दूँगी और पानी डालने के बाद गाइस इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे चम्मच से। ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे ये मिक्स हो अच्छे से हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, प्रेशर cooker का ढक्कन लेंगे, इसको कवर कर देंगे, ये बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब चलिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो दोस्तों, गैस पे मैंने cooker रख दिया है, फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब क्या करेंगे, इसमें दो से तीन सीटी हम इसमें लगा लेंगे। तो चलिए गाइस, इतने ये सीटी लग रही है, इतनी हम कर लेते हैं अपनी दूसरी तैयारी। सो गाइस, स्पेशल चाट बनाने के लिए स्पेशल मसाला बनाएंगे। तो यहाँ एक कटोरी ले ली है। अब यहाँ पे मसाले ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच डाल दूंगी धनिया पाउडर और आधी चम्मच डाल देंगे हम कश्मीरी मिर्च, आधी चम्मच डाल देंगे हम किचन किंग मसाला और आधी चम्मच डाल देंगे हम चाट मसाला। थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और चाट मसाला हमने इसलिए डाला है, भाई चाट बनेगी तो भाई चाट मसाला तो पड़ना ही है। तो चलिए गाइस, मैं इसको अच्छे से फेंट लेती हूँ। थोड़ा पानी और डाल देंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा फिट चुका है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा हमारा मसाला बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्ट आने वाला है इस मसाले से। तो चलिए गाइस, अब इसको हम करते हैं साइड में। सो गाइस, यहाँ पे एक इंच मैंने काट लिया है अदरक और थोड़ा सा धनिया काट लिया है, दो बड़े साइज़ की प्याज काट ली थी, दो हरी मिर्च काट ली है और एक बड़े साइज़ का टमाटर कट कर लिया है छोटे छोटे पीसेस में। तो चलिए गाइज़, ये भी तैयारी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए अब हमारी सीटी भी तीन लग चुकी है। तो चलिए अब हम इसको चेक कर लेते हैं। सो गाइस, तीन सीटियाँ लग चुकी हैं। अब फ्लेम को ऑफ कर दिया है मैंने। अब हम क्या करेंगे, इसकी पूरी गैस निकल जाएगी तब इसको हम चेक कर लेंगे। सो गाइज़, ये देखिए प्रेशर cooker में से गैस निकल चुकी है और मैंने cooker का ढक्कन खोल लिया है। अब चेक कर लेते तो हमारे चने बहुत ही अच्छे से गल चुके हैं। तो चलिए मैं पहले अपने हाथ से भी चेक कर लेती हूँ। ये देखिए गाइस, बहुत ही अच्छे से ये गल चुके हैं चने और आलू भी बहुत ही अच्छे से गल चुके हैं। तो चलिए गाइस, अब मैं क्या करूँगी, इसको एक छन्नी में मैंने छान लिया था, इसका सारा पानी निकाल लिया है और जो आलू था ना उसके छोटे छोटे हमने पीसेस कर लिए थे। तो चलिए गाइस, अब हम क्या करेंगे, अब चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो गाइस, गैस पे कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें कुकिंग ऑयल डाल देंगे। ये देखिए, तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया है। अब क्या करेंगे, इसको अच्छे से हम गर्म होने देते हैं। सो गाइज ये देखिए तेल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। अब यहाँ पे हम हींग डाल देंगे और एक चम्मच डाल देंगे हम जीरा।
तो चलिए गाइस यहाँ पे मैंने जीरा भी डाल दिया है, इसको अच्छे से हम भुनने देंगे। चलिए तो इसको अच्छे से भुनने देते हैं। और ये जीरा हमारा बहुत ही अच्छे से भुन चुका है तो जो हमने मसाला तैयार करा था ना, वो मसाला इसमें ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस, डालने के बाद और इसको ना अच्छे से हम भुनने देंगे। ये देखिए तो बहुत ही अच्छे से मैंने सारा मसाला इसमें निकाल के डाल दिया है। इसको अच्छे से चला लेंगे पहले और चलिए गाइस इसको अच्छे से पहले हम भुनने देते हैं। सो गाइज़ ये देखिए मसाला हमारा बहुत ही परफेक्ट तरीके से भुन चुका है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, नमक डाल देंगे। नमक आप देख के डालना, क्योंकि हमने बॉईल करने में भी नमक डाल दिया था चनों में, तो ध्यान से डालना है इसमें नमक। और नमक डालने के बाद इसको अच्छे से चला लेंगे। अब गाइस क्या करेंगे, चने ले लेंगे और चने इसमें हम डाल देंगे। और डालने के बाद स्पैचुला से इसको अच्छे से इस तरीके से चला लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको अच्छे से हम इस तरीके से चलाते हुए इसको थोड़ी देर के लिए इस तरीके से ही भुनने देंगे। सो गाइज़ ये देखिए चने हमारे बहुत ही अच्छे से भुन चुके हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही स्पाइसी बने हैं और कलर देखिए कितना प्यारा आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अब इसको हम एक बाउल में कर लेंगे। सो गाइज़ ये देखिए चने हमने एक मिक्सिंग बोल में डाल दिए, आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसकी बनाते हैं चाट। चाट बनाने के लिए यहाँ पे हम पहले आलू ऐड कर लेंगे। ये देखिए आलू डाल दिया है तो अब डाल देंगे हम यहाँ पे प्याज। तो प्याज मैं सारी डाल दूंगी इसमें और प्याज डालने के बाद यहाँ डाल देंगे अदरक और अदरक डालने के बाद यहाँ डाल देंगे टमाटर और हरी मिर्ची। इससे इतना टेस्टी बनती है हमारी चाट। अब डाल देंगे हरा धनिया। तो हरा धनिया से देखने में तो सुंदर लगती है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब क्या करेंगे, एक चम्मच ले लेंगे और इसको अच्छे से हम चला लेंगे और मिक्स कर लेंगे ताकि ये सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो गाइज़ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारी सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं, कितनी प्यारी लग रही है ना। अब एक चीज़ हमारी रह गई है तो यहाँ पे हम डाल देंगे नींबू, एकदम खट्टा चटपटा बनाने के लिए। तो आधा नींबू ले लिया है और इसको अच्छे से मैं निचोड़ लूँगी। तो नींबू हमारा बड़ा साइज़ का था इसलिए मैंने इसमें आधा नींबू डाला है। आप चाहो तो पूरा एक नींबू डाल सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे आधा नींबू ले लिया और आधा ही नींबू मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स मिक्स कर लेंगे ताकि जो नींबू है ना वो सारे में मिक्स हो जाए। ये देखिए गाइस बहुत ही अच्छे से मिक्स हो रहा है, आप देख सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो ज़रूर ट्राई करना अपने घर में। तो गाइज़ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारी चाट बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए गाइज़ अब देरी ना करके फटाफट से इसकी कर लेते हैं हम अपनी प्लेटिंग। सो गाइज़ ये देखिए एकदम स्पाइसी टेस्टी यमी यमी हमारे काले चने की चाट बनकर तैयार हो चुकी है। और भाई हरी मिर्च और नींबू के साथ बहुत ही मज़ा आ गया सच में गाइज़। आप भी यूनिक तरीके से इस तरीके से बनाकर खा सकते हैं अपने घर में, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गाइज़ कितनी यूनिक लग रही है ना, बहुत ही स्पाइसी लग रही है। तो जीभ पे पानी आपके ज़रूर आया होगा, बहुत ही टेस्टी लग रही है। तो आप भी इस तरीके से अपने घर में बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही यूनिक और बहुत ही अच्छी चटपटी बनी है एकदम। तो गाइज़ आप देख सकते हैं। तो चलिए गाइज़ अब मैं क्या करती हूँ, भाई मेरे से तो बिल्कुल नहीं रुका जा रहा, जीभ पे आ गया है मेरे पानी। तो मैं एक स्पून ले लूँगी और चलिए मैं आपको खा के दिखा देती हूँ।
तो गाइज़ मैं खा लेती हूँ। हम्म गाइज़ मज़ा आ गया सच में गाइज़, बहुत ही टेस्टी बनी है और एकदम खट्टी चटपटी बनी है। तो आप भी अपने घर में बनाकर खा सकते हैं। जब भी चटपटा कुछ खाने का मन कर रहा हो ना, घर में इस तरीके से फटाफट से बनाकर इसको खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है। बड़े तो बड़े बच्चे भी इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, घर आए मेहमान को भी इसे बनाकर खिला सकते हैं। सो गाइज़ आज की हमारी ये काले चने की चाट आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना, भर भर के लाइक कर देना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि काले चने की चाट आपको हमारी कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बना के खा सकें और इंजॉय ले सकें। और गाइस फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से thank you so much. बड़े हो तो आशीर्वाद दें और ढेर सारा प्यार दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.